तो ये वाला प्यारे बच्चों क्वेश्चन देखो, ये आया हुआ 2022 में, ठीक ना? तो 2022 में पूछा हुआ है, इस क्वेश्चन को तुम बड़े आसानी से कर सकते हो, ये एक आसान कैटेगरी का सवाल है। इसमें ये कहा जा रहा है कि ये light after passing through the polari polariser, ठीक है। अब भाई ये polariser किस चिड़िया का नाम होता है? तो polariser तुम्हें पता होना चाहिए कि polariser क्या चीज़ होता है। तो अगर ये तुम्हें polariser पता है यहाँ से, तो ये तुम क्वेश्चन कर सकते हो, अदरवाइज तुम नहीं कर सकते। Polariser linearly polarise intensity incident on analyser, अगर polariser से पास हुआ और एनालाइजर पर पड़ा और एंगल बिटवीन द एक्सिस जो है वो 30 डिग्री है, तो intensity transmitted from the analyser, मतलब एनालाइजर से कितनी आई पास हो रही है इसकी हमें कैलकुलेशन करनी है। तो चलो अगर इस क्वेश्चन को मैं बेसिकली अगर करूं तो सबसे पहले मुझे यही बात है कि polariser और एनालाइजर आप पढ़े होगे, पोलराइजेशन पढ़े होगे, उसमें ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है इससे और यहाँ पर अपने पास एक polariser होता है जो लाइट को पोलराइज करेगा, ठीक है ना। और ये ये polariser जो है, ये polariser एक दूसरी यहाँ निकोल प्रिज्म में आप पढ़े होगे एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन वाला polariser यहाँ होता है एनालाइजर, ठीक है ना। तो अगर ये polariser है और एनालाइजर है तो ये कहता है कि अगर यहाँ पे इन दोनों की एक्सिस, इसकी एक्सिस अभी ऐसे नहीं है, ठीक है, दिस इज बेसिकली ऐसे है, ये ऐसे है, जो कि इसकी एक्सिस ऐसे है, सीधी है, इस, इसकी एक्सिस ऐसे है और इसकी एक्सिस ऐसे है, ठीक है ना, ये ऐसे है, घूम गया है। तो ये जो एंगल है इनके बीच के, दोनों एक्सिस के बीच का एंगल, ये एंगल थीटा है वो है 30 डिग्री, ठीक है, दोनों एक्सिस के बीच का एंगल 30 डिग्री है। तो अगर यहाँ से जो लाइट, यहाँ से जो लाइट पास हो रही है, ये जो लाइट आ रही है वो polariser से इंटेंसिटी आई पड़ी, तो एनालाइजर से कितनी पास हो रही है I dash, उसकी कैलकुलेशन हमें करनी है। तो आई होप कि आपको फार्मूला याद होगा, लॉ ऑफ मैलेस आप पढ़े होगे कि डायरेक्ट इस एनालाइजर से डायरेक्ट कितनी लाइट पास होती है I dash, उसका फार्मूला तुम्हें याद होगा, ठीक है ना। Law of Malus I dash is equal to I cos square theta. Theta क्या है, इन दोनों के बीच का एंगल, और आई क्या है, इस एनालाइजर पर, इस एनालाइजर पर पड़ने वाली इंटेंसिटी जब इनके बीच का एंगल थीटा है, ठीक है ना। तो यहाँ से I dash तो कितनी इस पे पड़ी थी आई, ठीक है ना, यहाँ से, और कॉस स्क्वायर, कॉस स्क्वायर यहाँ से थर्टी, कॉस स्क्वायर थर्टी कितना होता है, cos square thirty sine sixty root three by two का होल स्क्वायर मतलब यहाँ से I dash की वैल्यू आ जाएगी थ्री आई अपान फोर। तो थ्री आई अपान फोर ये वाली जो वैल्यू तुम्हें मिल रही है दैट इज़ यहाँ से तुम देखोगे तो अपना फोर्थ ऑप्शन सही हो जाता है। तुम यहाँ पढ़ा होगा टू आई और ये आधा कर देता है तो टू आई बाई टू कर दिया होगा, जिससे यहाँ आई बचा और यहाँ पर फाइनली आ जाएगा three I naught upon four, ठीक ना। एंगल और बढ़ाओगे तो इंटेंसिटी और घटेगा, फाइनली जब ये ऐसे हो जाएगा तो यहाँ कॉस नाइन्टी जीरो हो जाएगा, ठीक ना। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा।